Good morning friends, welcome to our YouTube channel Ankit study I Q. आज है दस मार्च दो हज़ार बीस। आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और इस वीडियो का पीडीएफ फाइल आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। सभी दोस्तों को अंकित स्टडी आईक्यू की तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया गया है? तो अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। अब यह दिवस आठ मार्च को ही क्यों मनाया जाता है और यह दिवस किसके द्वारा मनाया जाता है, इसके बारे में जान लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस यूनाइटेड नेशन के द्वारा मनाया जाता है आठ मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है, इसके बारे में जान लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने का उद्देश्य है कि महिलाओं के अधिकारों के साथ विश्व शांति को बढ़ावा देना है। अब बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दो हज़ार बीस की थीम क्या है। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दो हज़ार बीस की थीम है महिलाओं के अधिकारों को महसूस कर रही हूँ। यही है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस दो हज़ार बीस की थीम। अब दोस्त यह मनाया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा, तो यूनाइटेड नेशन के बारे में जान लेते हैं। इसका शॉर्ट फॉर्म है यूनाइटेड नेशन और इसे हिंदी में बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र। और यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी का और इसका मुख्यालय है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में। और वर्तमान समय में यूएन के सदस्य देश टोटल हैं एक सौ तिरानवे सदस्य देश यूएन में शामिल हैं। और यूएन के अध्यक्ष यानी कि यूनाइटेड नेशन के अध्यक्ष एंटोनियो गुटेरिस हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ इंपॉर्टेंट डे वाले क्वेश्चन का, तो मार्च माह में जितने भी इंपॉर्टेंट डे हैं उन सारे डे को सीक्वेंस वाइज रिवाइज कर लेते हैं। तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है और तीन मार्च को ही विश्व हियरिंग दिवस मनाया जाता है। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, जो अभी आपको क्वेश्चन में बता दिए हम। पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है और बीस मार्च को विश्व प्रसन्नता दिवस मनाया जाता है और बीस मार्च को ही विश्व गौरैया दिवस भी मनाया जाता है। और इक्कीस मार्च को विश्व वन दिवस मनाया जाएगा। बाईस मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाएगा। तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाएगा। चौबीस मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है दोस्तों, अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास ही में लगे बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचते रहे। आज का दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में यूक्रेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में यूक्रेन के नए प्रधानमंत्री डेनियस सिमगत बने हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। अब डेनियस सिमगत यूक्रेन देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो यूक्रेन देश के बारे में अब जान लेते हैं। यूक्रेन यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी का नाम है कीव और यहाँ की करेंसी यानी कि मुद्रा का नाम है यूक्रेनियाई रिवनिया और यूक्रेन देश के राष्ट्रपति का नाम है वोलोडिमिर जेलेंस्की। ये है यूक्रेन देश के बारे में। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आरबीआई के डिप्टी गवर्नर पद से इस्तीफा दे दिया है? तो अभी हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर पद से एन एस विश्वनाथन ने इस्तीफा दे दिया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही है। अब दोस्तों एन एस विश्वनाथन आरबीआई के डिप्टी गवर्नर पद से इस्तीफा दे दिया है, तो आरबीआई के बारे में जान लेते हैं। आरबीआई का पूरा नाम है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि भारत की गवर्नमेंट सेक्टर की एक बैंक है।
आर बी आई आर बी आई को हिंदी में बोलते हैं विश्व रिजर्व भारतीय रिजर्व बैंक और इसकी स्थापना एक अप्रैल सन उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में हुआ था और इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई शहर में है। और वर्तमान समय में आर बी आई के गवर्नर कौन है? तो वर्तमान समय में आर बी आई के गवर्नर है श्री शक्तिकांत दास। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राजस्थान के किस शहर को नो कंस्ट्रक्शन जोन घोषित किया गया है? तो अभी हाल ही में राजस्थान के जयपुर शहर को नो कंस्ट्रक्शन जोन घोषित किया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ नो कंस्ट्रक्शन जोन, तो इसके बारे में जान लेते हैं कि आखिरकार नो कंस्ट्रक्शन जोन होता क्या है। No construction zone Jaipur Rajasthan में लागू हुआ है। पर्यटन को बढ़ावा देने और विरासत को संरक्षित करने के लिए इसे नो कंस्ट्रक्शन जोन घोषित किया गया। तो हमें पता चल गया कि जयपुर शहर को नो कंस्ट्रक्शन जोन घोषित क्यों किया गया। यह इसलिए किया गया है कि पर्यटन को बढ़ावा देना है और विरासत को संरक्षित करने के लिए इस क्षेत्र को नो कंस्ट्रक्शन जोन घोषित किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर जयपुर की बात हुई है और जयपुर हमें पता है राजस्थान की राजधानी है, तो राजस्थान राज्य के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। राजस्थान राज्य की राजधानी का नाम है जयपुर और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, जो कि कांग्रेस पार्टी के नेता हैं। और राजस्थान के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का नाम है इंद्रजीत मोहंती। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों कि राजस्थान के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का क्या नाम है, तो आंसर होगा इंद्रजीत मोहंती। और राजस्थान के गवर्नर हैं कलराज मिश्रा। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन। आप राजस्थान के पड़ोसी राज्यों के बारे में भी जान लेते हैं। राजस्थान के पांच पड़ोसी राज्य हैं मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और पंजाब। राजस्थान की लोकसभा में पच्चीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें हैं और विधानसभा में टोटल दो सौ सीटें हैं। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान कहाँ पे है? तो भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार रेगिस्तान है और यह राजस्थान में स्थित है। कर्क रेखा भारत के राजस्थान राज्य से होकर गुजरती थी। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, कर्क रेखा भारत के राजस्थान से गुजरती है कि नहीं गुजरती? तो इसका आंसर होगा कर्क रेखा भारत के राजस्थान राज्य से गुजरती है। और इसके अलावा कर्क रेखा भारत के सात राज्यों से होकर और गुजरती है। ये सात राज्य हैं गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। इन्हीं सात राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। आज का अगला क्वेश्चन है आज का अगला क्वेश्चन है पेप्सिको पेप्सिको ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो पेप्सिको ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर शेफाली वर्मा को बनाया बनाया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ है शेफाली वर्मा का, तो शेफाली वर्मा के बारे में जान लेते हैं। Shafali Verma Indian women team की एक क्रिकेटर है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ है शेफाली वर्मा को पेप्सिको का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, तो पेप्सिको के बारे में जान लेते हैं। पेप्सिको की स्थापना सन उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर में है। और वर्तमान समय में पेप्सिको के सी ई ओ यानी कि chief executive officer Ramon Laguarta है। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, नासा ने मंगल मिशन के लिए अपने रोवर का नाम क्या रखा है? तो नासा ने मंगल मिशन के लिए अपने रोवर का नाम रखा है परसेवरेंस, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है।
अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ है नासा का, तो नासा के बारे में भी जान लेते हैं। नासा अमेरिका देश की एक स्पेस एजेंसी का नाम है और इसका पूरा नाम है National Aeronautics and Space Administration और इसको हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। ये अमेरिका देश की एक स्पेस एजेंसी की नाम है और इसका स्थापना हुआ था उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। और नासा का मोटो मोटो है for the benefit of all. NASA के वर्तमान समय में अध्यक्ष हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, चापचार कुट त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो चापचार कुट त्यौहार मिजोरम राज्य का एक फेमस त्यौहार है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। यह त्यौहार मिजोरम राज्य में मनाया जाता है। तो दोस्तों मिजोरम राज्य के बारे में भी जानेंगे और चापचार कुट त्यौहार के बारे में भी जानेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं चपचार कुट त्यौहार के बारे में ये क्या होता है। तो चपचार कुट त्यौहार बांस नृत्य चपचार चपचार कुट त्यौहार में बांस नृत्य किया जाता है। चपचार कुट एक बसंत उत्सव है जिसे आमतौर पर झूम खेती के पूरा होने के बाद मार्च में मनाया जाता है, जिसमें सर्दियों के बाद पौधों और वनस्पतियों को जलाकर साफ करने के बाद भूमि को नई फसल के लिए तैयार किया जाता है। तो चापचार त्यौहार मिजोरम राज्य में मनाया जाता है दोस्तों। तो मिजोरम राज्य के बारे में भी जान लेते हैं। मिजोरम राज्य की राजधानी का नाम है आइजोल और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जोरमथंगा मिजो और ये है नेशनल फ्रंट पार्टी के नेता और गवर्नर है मिजोरम राज्य के पी एस श्रीधरन पिल्लई। और मिजोरम उच्च न्यायालय का नाम है गुवाहाटी उच्च न्यायालय और इसके मुख्य न्यायाधीश का नाम है अजय लांबा। मिजोरम के तीन पड़ोसी राज्य हैं मणिपुर, असम और त्रिपुरा। इसके अलावा मिजोरम राज्य की सीमा दो पड़ोसी देशों के साथ भी साझा होती है, जिसमें है म्यांमार और बांग्लादेश, यानी कि बांग्लादेश और म्यांमार के साथ मिजोरम अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। मिजोरम की लोकसभा में एक सीटें हैं और राज्यसभा में भी एक ही सीटें हैं और विधानसभा में टोटल चालीस सीटें हैं। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Times of India sports award में किसे sport person of the year चुना गया है? तो अभी हाल ही में जारी Times of India sports award में sport person of the year P V Sindhu को चुना गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ पी वी सिंधु का, तो पी वी सिंधु के बारे में जान लेते हैं। पी वी सिंधु भारत की एक प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, Khelo India women's hockey league का पहला संस्करण कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो Khelo India women's hockey league का पहला संस्करण नई दिल्ली शहर में आयोजित किया जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही है। अब दोस्तों यह आयोजन नई दिल्ली में हो रहा है, तो नई दिल्ली हमें पता है इंडिया की राजधानी है। अब दोस्तों आयोजन Khelo India women's hockey league है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। भारतीय हॉकी संघ के बारे में। भारतीय हॉकी संघ होता क्या है? भारतीय हॉकी संघ की स्थापना बीस मई दो हज़ार नौ ईस्वी में हुआ था और इसके अध्यक्ष वर्तमान समय में मोहम्मद मुश्ताक अहमद हैं। और भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कोच हैं ग्राहम रीड और भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच हैं सोड मारिन। आइए चलते हैं आज के दसवें क्वेश्चन की तरफ। आज का दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो अभी हाल ही में चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव कोची शहर में आयोजित किया जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही है।
अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का, तो इसके बारे में जान लेते हैं इसका उद्देश्य क्या है। तो वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का उद्देश्य है आयुर्वेदिक औषधियों और जड़ी बूटियों को प्रदर्शित करना। तो हमें पता चल गया कि वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का उद्देश्य क्या है। अब दोस्तों हमें पता है कोच्चि शहर केरल राज्य में स्थित है। तो अब केरल राज्य के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। केरल राज्य की राजधानी का नाम है तिरुवनंतपुरम और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पिनराई विजयन, जो कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता हैं। और केरल के गवर्नर का नाम है मोहम्मद आरिफ खान। और केरल के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का नाम है एस मणिकुमार। केरल के दो पड़ोसी राज्य हैं जिसमें तमिलनाडु और कर्नाटक, यानी कि कर्नाटक और तमिलनाडु केरल राज्य के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करते हैं। केरल की लोकसभा में बीस सीटें हैं और राज्यसभा में नौ सीटें हैं और विधानसभा में टोटल एक सौ चौवालीस सीटें हैं। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नमस्ते ओरछा महोत्सव किस राज्य में शुरू किया गया है? तो अभी हाल ही में नमस्ते ओरछा महोत्सव मध्य प्रदेश राज्य में शुरू किया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ है नमस्ते ओरछा महोत्सव का, तो इस महोत्सव का उद्देश्य क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। इस महोत्सव का उद्देश्य है राज्य की ऐतिहासिक परंपरा, सांस्कृतिक विरासत, वास्तुकला आदि को बढ़ावा देने का अवसर प्रदान करना। अब दोस्तों नमस्ते ओरछा महोत्सव मनाया जा रहा है मध्य प्रदेश राज्य में, तो मध्य प्रदेश राज्य के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी का नाम है भोपाल और यहाँ के मुख्यमंत्री है कमलनाथ, जो कि कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, और गवर्नर हैं लालजी टंडन। मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का नाम है अजय कुमार मित्तल। और मध्य प्रदेश की लोकसभा में टोटल उनतीस सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं और विधानसभा में दो सौ इकतीस सीटें हैं। मध्य प्रदेश के पांच पड़ोसी राज्य हैं जिसमें महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात शामिल हैं। मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान के बारे में भी जान लेते हैं। मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच राष्ट्रीय उद्यान, संजय राष्ट्रीय उद्यान, मंडला प्लांट फॉसिल, यह सभी राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं। आइए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में क्रोनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियनशिप नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो अभी हाल ही में क्रोनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियनशिप नामक पुस्तक का विमोचन स्मृति ईरानी के द्वारा किया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही है। अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ स्मृति ईरानी का, तो स्मृति ईरानी के बारे में जान लेते हैं। स्मृति ईरानी हमारे देश की केंद्रीय वस्त्र मंत्री और महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं और इनका संसदीय क्षेत्र है बरेली, सॉरी इनका संसदीय क्षेत्र है अमेठी, जो कि पहले हुआ करता था रा, राहुल गांधी का संसदीय क्षेत्र, अब वर्तमान समय में स्मृति ईरानी का संसदीय क्षेत्र है। अब दोस्तों क्रोनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियनशिप नामक पुस्तक के बारे में भी जान लेते हैं। क्रोनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियनशिप नाम पुस्त, नामक पुस्तक प्रधानमंत्री की फ्लैगशिप योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत राज्य स्तर पर जिला स्तर पर चलाई जा रही है। अब दोस्तों यहाँ पर अन्य ऑप्शन के बारे में भी जान लेते हैं।
अमित शाह हमारे देश के गृह मंत्री हैं, राजनाथ सिंह हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं और पीयूष गोयल हमारे देश के रेल मंत्री हैं। ये रहा आज के करंट अफेयर्स का कंप्लीट वीडियो। अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा हो दोस्तों तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और अपने सभी स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर करिए और साथ ही अपने दोस्तों से बताइए अंकित स्टडी आईक्यू पर डेली सुबह करंट अफेयर्स के वीडियो अपलोड होते हैं, जहां से आप लोग करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण क्वेश्चन देख सकते हैं। इसलिए चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching this video दोस्तों।